जब भी आप अपने किचन के लिए एक OTG oven purchase करने जाएंगे तो सेल्समैन आपसे कुछ ये सवाल ज़रूर पूछेगा कि आपका बजट क्या है, solo, grill, convection microwave oven या OTG में से कौन सा लेना चाहेंगे, किस ब्रांड का और कितने कैपेसिटी वाला अवन लेना चाहेंगे। तो सेल्समैन की ये सब बातें सुनकर हम और भी ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं और इसी कन्फ्यूज़न को दूर करने के लिए मैंने इस वीडियो को बनाया है। और साथ ही फाइव बेस्ट और best OTG oven का रिव्यू भी करने जा रहा हूँ, जो लॉन्ग लास्टिंग, अच्छी बिल्ड क्वालिटी और अच्छी बेकिंग, ग्रिलिंग और टोस्टिंग फीचर देखने को मिलता है। और हमेशा की तरह इन सभी OTG oven का सबसे लोवेस्ट प्राइस का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया है, जिसे बाद में आप चेकआउट कर सकते हैं। तो इन पांच OTG oven के बारे में जानने से पहले मैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको बताने जा रहा हूं, जिन्हें आपको बहुत ध्यान से सुनना है और समझना है। तो सबसे पहले जानते हैं कि मार्केट में इतने सारे माइक्रोवेव अवन आते हैं तो हमें OTG oven ही क्यों लेना चाहिए, जिनके कुछ ये रीजंस है कि OTG oven बहुत कम प्राइस में मिल जाता है, जबकि माइक्रोवेव अवन थोड़ा कॉस्टली आता है। OTG oven में बेकिंग और ग्रिलिंग फूड्स काफ़ी परफेक्ट बनकर निकलता है। OTG oven में आपको 15 से 60 लीटर कैपेसिटी तक मिल जाता है, जबकि माइक्रोवेव अवन में आपको 15 से 35 लीटर कैपेसिटी तक ही मिल पाता है। OTG oven बहुत कम इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है, जबकि माइक्रोवेव ज़्यादा कंज्यूम करता है, क्योंकि माइक्रोवेव में थोड़ा फास्ट कुकिंग देखने को मिलता है। और OTG oven काफ़ी लाइट वेट भी होता है, जिसे एक जगह से दूसरी जगह ईजिली ले जा सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कि हम OTG में बेकिंग, ग्रिलिंग, रोस्टिंग, टोस्टिंग कर सकते हैं, जिनके कुछ ये रेसिपीज़ आ जाते हैं। बट अगर आपको इन रेसिपीज़ के अलावा राइस, वेजिटेबल, नूडल्स, तंदूरी रोटी वगैरह भी बनाना रहता है, तब फिर आपको एक कन्वेक्शन माइक्रोवेव अवन लेना होगा, ना कि OTG oven. एक बड़ा कन्फ्यूज़न हमेशा रहता है कि हम OTG में कौन-कौन से वेसल्स यानी बर्तनों को यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें आप मेटल, एल्युमिनियम, स्टील, सिलिकॉन और सेरेमिक के बर्तनों को यूज़ कर सकते हैं, बट ध्यान रहे कि इसमें गलती से भी प्लास्टिक का बर्तन का यूज़ ना हो। OTG oven हमें कितने लीटर का लेना चाहिए, तो इसके लिए आप ये चार्ट देख सकते हैं, जिसमें मैंने बताया है कि आप अपने फैमिली मेम्बर के अकॉर्डिंग उतने लीटर का OTG oven ले सकते हैं। बट अगर आप प्रोफेशनल पर्पज़ के लिए OTG oven लेना चाहते हैं, मतलब अगर आपका कोई शॉप है जिसमें केक, कुकीज़ वगैरह बना के आप सेल करते हैं, तब फिर आपको 30 से 60 लीटर के बीच का OTG oven लेना होगा। यहाँ पे एक बात का ध्यान रहे कि जितना ज़्यादा लीटर कैपेसिटी वाला OTG oven लेंगे उतना ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करेगा। आप जो भी OTG oven लेने जा रहे हैं उसमें कम से कम एक साल की वारंटी ज़रूर होनी चाहिए, क्योंकि प्रोडक्ट पे जितनी लॉन्ग वारंटी होगी समझो उसकी बिल्ड क्वालिटी और परफॉर्मेंस उतनी बेटर होगी। लास्टली और मोस्ट इंपॉर्टेंट कि सस्ता देखकर कोई भी चीप ब्रांड का OTG oven ना ले, क्योंकि इनमें जो पार्ट्स और हार्डवेयर लगे होते हैं वो काफ़ी लो क्वालिटी के होते हैं, जो बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है और कुकिंग एक्सपीरियंस भी बहुत ख़राब देखने को मिलता है इनमें। तो आपको उन ब्रांड्स की OTG oven लेनी है जिसकी कस्टमर फीडबैक काफ़ी अच्छी हो, जो आगे मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो अभी जितने भी मैंने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताए हैं, इन सभी पॉइंट्स को ध्यान में रख के मैं फाइव बेस्ट और best OTG oven का रिव्यू करने जा रहा हूं। बट उससे पहले आपको वीडियो यहां तक थोड़ा भी इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे मोटिवेट कर सकते हैं। ओके सर, मेरे लिस्ट में नंबर फाइव पर आता है उषा OTG oven.
उषा का ये OTG बजट में आता है, जिससे आप बेकिंग, ग्रिलिंग, रोस्टिंग, टोस्टिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो ये स्टेनलेस स्टील का बना है और लुक वाइज भी काफ़ी अट्रैक्टिव दिखता है ये OTG। इसका door heat resistant tempered glass का बना है, जो ऑर्डिनरी ग्लास से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, जो जल्दी ब्रेक नहीं करता। और सभी OTG की तरह इसमें भी दो दो हीटिंग रट्स मिल जाते हैं टॉप और बॉटम पे। और साथ ही इसमें कन्वेक्शन फ़ैन भी देखने को मिलेगा, जो हीट को पूरे OTG में अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट करता है, ताकि फूड चारों तरफ से अच्छे से कुकड हो सके। इस OTG में ब्राइटफुल लाइट मिल जाता है और साथ ही इल्यूमिनेटेड चेम्बर दिया गया है, जो हीट को लॉन्ग टाइम तक होल्ड करता है। इसमें 60 मिनट तक का स्टे ऑन फंक्शन मिल जाता है, मतलब 60 मिनट तक आप इसमें खाना गर्म रख सकते हैं। और 360 डिग्री रोटेसरी फंक्शन भी मिल जाता है, ताकि परफेक्टली ग्रिलिंग और रोस्टिंग फूड्स बना सके। और इसके कंट्रोल पैनल की बात करूं तो इसमें तीन नोब्स दिए गए हैं, जिससे फर्स्ट नोब से 250 डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर एडजस्ट कर सकते हैं। सेकेंड नोब से जो डिशेज आप बनाना चाहते हैं उसके हिसाब से फंक्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। और थर्ड नोब से आप 60 मिनट तक का टाइमर सेट कर सकते हैं। और इस OTG के साथ आपको कोई भी एक्स्ट्रा एक्सेसरीज खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इसमें आपको सात एक्सेसरीज मिल जाते हैं। उषा का ये मॉडल 16, 19, 25, 29, 35 और 42 लीटर कैपेसिटी में अवेलेबल है, जिनके प्राइस, वाटेज और किस मॉडल में कौन सी फीचर मिल रही है और कौन सी नहीं, ये सभी कुछ चेकआउट कर सकते हैं इस वीडियो को पॉज करके। उषा इस मॉडल पे दो साल की वारंटी देती है और इसके कुछ प्रोज एंड कॉन्स मैंने नोट डाउन किए हैं, जो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं इस वीडियो को पॉज करके। इस OTG का सबसे लोवेस्ट प्राइस का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जहां से आप इसका ऑफर प्राइस भी जान सकते हैं और इसे परचेज भी कर सकते हैं। ओके, सो मेरे लिस्ट में नंबर फोर पर आता है पिजियन का OTG oven. पिजियन का ये मॉडल स्टेनलेस स्टील का बना है और डोर टेम्पलेट ग्लास का बना है, जो हीट रेसिस्टेंस है। इसके साथ आपको पांच एक्सेसरीज मिलेंगे, जैसे bake pan, rotisserie rod, rotisserie handle, pan handle और ग्रिल रैक वगैरह मिल जाता है। इसमें टोटल चार हीटिंग रड्स मिल जाते हैं, 360 degree motorise rotisserie, auto turn off और अलार्म फंक्शन भी मिल जाता है। इसके कंट्रोल पैनल में तीन नॉब्स दिए गए हैं, जिससे पहले नॉब से 100 से 250 डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर एडजस्ट कर सकते हैं, दूसरे नॉब से हीटिंग फंक्शन और रोटिसरी को ऑफ ऑन कर सकते हैं और तीसरे नॉब से 60 मिनट तक का टाइमर सेट कर सकते हैं। पिजियन का ये OTG 9, 16, 20, 30 और 40 लीटर कैपेसिटी में अवेलेबल है, जिनके डिटेल भी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। ये OTG एक साल की वारंटी के साथ आती है और इसके प्रोज एंड कॉन्स भी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं इस वीडियो को पॉज करके। इसका भी सबसे लोवेस्ट प्राइस का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके सो मेरे लिस्ट में नंबर तीन पर आता है Agaro Marvel OTG oven. Agaro काफ़ी अच्छी ब्रांड है, जो किचन अप्लायंसेस के प्रोडक्ट काफ़ी टाइम से बनाते आया है, जो सक्सेसफुल भी रहा है। इस OTG की बिल्ड क्वालिटी की बात करूं तो इसका पूरा बॉडी स्टील का बना है। इसमें heat resistant tempered glass door मिल जाता है और साथ ही इल्यूमिनेटेड चेम्बर दिया गया है इनर लाइट के साथ, ताकि डिशेस को आप कुक होते हुए क्लियरली देख सके। ये OTG कन्वेक्शन टेक्नोलॉजी के साथ आता है, मतलब OTG में आपको एक छोटा सा फैन मिलता है जो हीट को पूरे OTG में अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट करता है और साथ ही इसमें मोटराइज रोटिसरी फंक्शन दिया गया है। इसके कंट्रोल पैनल की बात करूं तो फर्स्ट वाले नॉब से आप रोटिसरी और कन्वेक्शन फैन कंट्रोल कर सकते हैं। सेकेंड नॉब से 100 से 250 डिग्री टेम्परेचर एडजस्ट कर सकते हैं।
थर्ड नॉब से हीटिंग मोड सेलेक्ट कर सकते हैं जो डिशेज आप बनाना चाहते हैं, और फोर्थ नॉब से टाइमर सेट कर सकते हैं। और सबसे इंटरेस्टिंग इसमें कि जब फूड रेडी हो जाता है तो इसमें एक बेल रिंग होने लगता है। इस ओटीजी के साथ आपको पांच एक्सेसरीज देखने को मिलेगा जो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। और ये ओटीजी आपको 9, 19, 25, 38 और 48 लीटर कैपेसिटी के साथ अवेलेबल है, जिनके डिटेल्स भी आप देख सकते हैं। और अगारो इस मॉडल पे एक साल की वारंटी देती है। इसके प्रोज एंड कॉन्स की बात करूं तो वैल्यू फॉर मनी है, सारे कुकिंग फीचर इसमें दिए गए हैं, कन्वेक्शन फ़ैन मिल जाता है, इनर लाइट के साथ आता है। बट ये बहुत लाइट वेट है जिसकी वजह से इसका बिल्ड क्वालिटी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है। लेकिन आप अगर इसका कस्टमर फीडबैक देखोगे तो 12,000 से भी ज़्यादा लोगों ने 4.2 स्टार की रेटिंग दी है, जो कि एक अच्छी रेटिंग है। इसका भी सबसे लोएस्ट प्राइस का लिंक के नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया है। और सो मेरे लिस्ट में नंबर टू पर आता है Bajaj Majesty OTG oven. Bajaj के इस मॉडल को नंबर टू पे रखने का सबसे बड़ा रीज़न ये है कि इसमें जो चार हीटिंग एलिमेंट्स दिए गए हैं वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी की है, जिससे फास्ट कुकिंग देखने को मिलता है। और साथ ही बजाज के आफ्टर सेल सर्विस भी काफ़ी अच्छी होते हैं। तो सबसे पहले इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो इसका पूरा बॉडी स्टेनलेस स्टील का बना है, जो काफ़ी हेवी और स्टडी है। इसमें भी heat resistance, tempered glass door मिलेगा इल्यूमिनेटेड चेम्बर के साथ। ये भी एक कन्वेक्शन OTG oven है और साथ ही मोटराइज रोटेसरी फीचर भी इसमें मिल जाता है। 60 मिनट का स्टे ऑन फीचर भी इसमें मिल जाता है। और कंट्रोल पैनल के फर्स्ट नॉब से 50 से 250 डिग्री तक टेम्परेचर सेट कर सकते हैं, सेकंड नॉब से हीटिंग मोड सेलेक्ट कर सकते हैं और थर्ड नॉब से 60 मिनट तक का टाइमर सेट कर सकते हैं। बजाज के इस मॉडल के साथ इसमें भी लगभग सेवन एक्सेसरीज देखने को मिलेगा जो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। और इस मॉडल पे दो साल की लॉन्ग वारंटी मिलती है, विच इज़ गुड. ये मॉडल 16, 28, 35 और 45 लीटर कैपेसिटी में अवेलेबल है, जिनका डिटेल भी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं इस वीडियो को पॉज करके। इसके प्रोज एंड कॉन्स की बात करूं तो great build quality, fast cooking देखने को मिलता है, good quality of heating element मिल जाता है, सभी एक्सेसरीज इस मॉडल के साथ आता है, कन्वेक्शन फैन भी इसमें दिया गया है बेटर कुकिंग के लिए। बट इसमें आपको इनर लाइट देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन ये आपके लिए ज़्यादा बड़ा कॉन्स नहीं है, तो आप इसे बाय कर सकते हैं, जिसका लोवेस्ट प्राइस का लिंक के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके सो फाइनली मेरे लिस्ट में नंबर वन पर आता है, वो है Philips OTG Oven. ये डिजिटल डिस्प्ले के साथ आता है, इस रीजन की वजह से मैंने इसे नंबर वन पे नहीं रखा है, बल्कि गुड परफॉर्मेंस, अच्छी बिल्ड क्वालिटी और अच्छी कस्टमर फीडबैक को देख के इसे मैंने नंबर वन पे रखा है। इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो कोल्ड रोल्ड स्टील का बना है, जो ड्यूरेबल तो होता ही है और बिल्कुल स्मूथ फिनिशिंग निकाल कर देता है। इसमें भी हीट रेसिस्टेंट ग्लास डोर मिलेगा और इसके अंदर इनर लाइट भी देखने को मिलता है। और साथ ही ये भी कन्वेक्शन फैन के साथ आता है और इसमें भी मोटराइज रोटेसरी फीचर मिल जाता है। इस ओटीजी में मुझे सबसे इंप्रेसिव इसका कंट्रोल पैनल लगता है, क्योंकि इसमें टेन प्रीसेट मेन्यू मिल जाता है। बस आप एक बटन प्रेस करके वो डिशेस बना सकते हैं। फंक्शन बटन प्रेस करके आप वो फूड सिलेक्ट कर सकते हैं जो आप बनाना चाहते हैं। जैसे ही आप उस फूड को सिलेक्ट करेंगे ऑटोमेटिकली उस फूड के हिसाब से टेम्परेचर और टाइमर सेट हो जाता है। और अलग से ओटीजी में लाइट ऑफ ऑन और ओ ऑफ ऑन करने का भी बटन दिया है। बट अगर आप इन 10 डिशेस के अलावा कुछ और भी बनाना चाहते हैं तो आप मैनुअली इन फंक्शन और ये दोनों नॉब का यूज़ कर सकते हैं, जिससे आप अपने हिसाब से टेम्परेचर और टाइमर सेट कर सकते हैं। ये OTG oven छः एक्सेसरीज के साथ आता है जो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। अगर आप इसका कस्टमर फीडबैक देखो तो 8000 से भी ज़्यादा लोगों ने 4.4 स्टार की रेटिंग दी है, जिससे पता चलता है कि ये OTG oven इन लोगों की रिक्वायरमेंट को फुलफिल कर रहा है। ये मॉडल 25 और 36 लीटर कैपेसिटी में अवेलेबल है, जिनके डिफरेंसेस भी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। और फिलिप्स इस मॉडल पे दो साल की लॉन्ग वारंटी देती है और इसके कुछ प्रोज एंड कॉन्स भी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं इस वीडियो को पॉज करके। और हाँ गाइज, इन सभी OTG oven का सबसे लोएस्ट प्राइस का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, तो एक बार सभी का प्राइस जरूर चेकआउट करें, क्योंकि वेबसाइट पे हमेशा किचन अप्लायंसेस से रिलेटेड प्रोडक्ट पे अच्छी अच्छी सेल चलती ही रहती है। सो आई होप OTG से रिलेटेड जो भी आपका कन्फ्यूजन था वो क्लियर हो गया होगा। बट फिर भी आपका कोई सवाल या कन्फ्यूजन हो तो प्लीज़ आप कमेंट कर दो, मैं इसका रिप्लाई ज़रूर करूंगा। और इस चैनल पे हमेशा मैं इसी तरह का डिटेल वीडियोज़ लाता रहता हूं, तो ऐसे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब रखें क्योंकि फ्यूचर में हमेशा काम ही आएगी। Thanks for watching guys, have a nice day.